नमस्कार मित्रों, मैं अमन मालाकार आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Cell animation कैसे बनाया जाता है यह सिखाने वाला हूं। दोस्तों, Cell animation को दूसरे शब्दों में 2D animation भी कह सकते हैं। दोस्तों, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि 1900 के दशक में टेलीविज़न पर प्रकाशित किए जाने वाले सभी कार्टून शोज़ Cell animation की तकनीक का उपयोग करके ही बनाए जाते थे, जिसमें चित्रकारों को एक-एक हरकत को दिखाने के लिए एक के बाद एक बड़ी बारीकी से चित्र बनाने पड़ते थे। यह वाला Animation बनाने के लिए आपको एक वाइट पेपर, गोला बनाने के लिए कोई गोल चीज़, इरेजर, पेंसिल, स्केल और दो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर InShot और गेट Edge की आवश्यकता होगी। इन दोनों एप्लीकेशन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सबसे पहले किसी गोल चीज़ की सहायता से एक गोला बनाइए। यह गोला हमारे कार्टून कैरेक्टर का सिर है। अब वीडियो में दिखाए गए तरीके के अनुसार हाथों की आकृति बनाइए। दोनों हाथ बन जाने के बाद आपको पैरों का चित्र बनाना है। कमर और पंजे बनाने के बाद आपका चित्र कुछ इस तरह का दिखेगा। दोस्तों, आंखें बनाते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपको पेंसिल को बिल्कुल भी दबाकर नहीं चलाना है, क्योंकि आपको इसे बाद में इरेज करना है। अब आती है हमारी सबसे महत्वपूर्ण स्टेप। आपको अपने Animation के चारों ओर रेक्टेंगल बनाना है। आप ये रेक्टेंगल जितनी सफाई से बनाएंगे आपका Animation उतना ही अच्छा दिखेगा। अब आपको अपने सेलफोन में गेट Edge एप्लीकेशन को ओपन करना है और आपके Animation की एक फ़ोटो लेना है। यह एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली एजेस को डिटेक्ट करके आपको एक क्लीन पिक्चर देगी। अब आपको दाई आँख को इरेजर की सहायता से रब करके आंसू का चित्र बनाना है। अब दोबारा गेट Edge की मदद से फ़ोटो लीजिए। अब पहली आँख के आंसू को उभारते हुए दूसरी आँख पर भी आंसू का चित्र बनाइए और फिर से गेट Edge की सहायता से फ़ोटो लीजिए। आंखों को इरेज कीजिए ताकि ऐसा लगे कि आंखें बंद होने वाली है और आंसू के चित्र को पानी के बूंद के चित्र की तरह बनाइए। ऐसा करने के बाद फिर से आप गेट Edge एप्लीकेशन से फ़ोटो लीजिए। आंखें और आंसू दोनों के चित्रों को मिटाने के बाद चित्र कुछ इस तरह से बनाइए जिससे ऐसा लगे कि आंखें पूरी तरह से बंद हो गई हैं और आंसू आंखों से टपक कर गालों तक आ गए हों। ऐसा करने के बाद दोबारा गेट Edge से फ़ोटो लीजिए। इसके बाद आपको अगली तीन हरकतों के अनुसार एक के बाद एक तीन और चित्र बनाने हैं और उनकी फ़ोटो लेनी है। इसके बाद आपको अपने सेल फ़ोन में InShot एप्लीकेशन को ओपन करना है और इन सारी फ़ोटोज़ को क्रम अनुसार सिलेक्ट करना है। ऐसा करने के बाद आपको इन सभी फ़ोटोज़ का ड्यूरेशन 0.1 सेकंड्स कर देना है और बूम, आपका Animation बनकर तैयार है। अब आप अपने Animation को सेव कर सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।